नमास्कार दोस्तों मेरा नाम है वेपुल रादप्रत और स्वागत है आपके अपनी चैनल वेपुल एजुकेशन में दोस्तों रीड सिख शिक परती 2020 में कक्षब 11 की बुक से मनोवी ज्यान की बुक से हमने टोपिक स्टार्ट कर रहा था अभी प्रेणा यानि मोटिवेशन इस से पहले हम इसके दो वीडियो उपलूड कर जोके आपने नहीं देखे तो इस वीडियो के आई बेटन में आपको दोनों वीडियो के लिंक मिलेंगे आप भाकर देख सकते हैं और दोस्तों चैनल पहले बारें चैनल सब्सक्राइब करें बेल आकन दाना नहीं भूलें चलिए दोस्तों शुरू करते हैं जिका वीडियो, देखें दोस्तों हमने अभी प्रेणा के अर्थ हैं और उनके जो संप्रत्य हैं उनको पढ़ लिया था, आज जो हम स्टार्ट कर रहें अभी प्रेणा चकर यानि मोटिवेशनल साइकल, सबसे पहले जो अभी प्रेणात्म विशिष्दा का वर्णन करने के लिए करती हैं, किसी आउसाप्षक वस्तों का अभाव या नियूंता ही आउसटा है आफसकता अंतरनोद को धर्म देती है किसी आफसकता एकान जो तनावत मुनता है वही अंतरनोद या प्रनोद है या ड्राइव है इसी कान यादरी चिक्रिया कलाब की दर लक्षे प्राप्त होता है तो अंतरनोद समाप्त होता है तता प्राणी भी क्रियासिल नहीं रहता और प्राणी पुर्णे संतुलित देशा में लोटा रहा है अब देखो यह चक्र है इस चक्र को अब ध्यान से दखोगे तो सबसे पहले आप सकता आप सकता आप सकता एक बाद अंतरनोद फिर उद्वेलन फिर लक्षे निदेश डि इस प्रकार यह पूरा साइकल चक्रत है जिसे करते हैं मौटिवेश्नल सेंकल यहन्विक अभिप्रस्णा के प्रकार हैरेट of Motives अभीप्रेयर्णा के दो मुख्य प्रकार होते एक जेविक बाइलोग्जिकल मॉटिव और एक मनोसामाजिक अभीप्रेयर्णा यानि साइकलोजिकल मॉटिव जेविक अभीप्रेयर्णा को सरीर किरियात्म का अभीविरेर्णा भीखाते हैं जो जेविक बाइलोग्जिकल पर एक दूसरे भीद ने बहुता है यानि एक दूसरे बाइलोग्जिक बेड़िव पर ने गलते हैं अरथात कुछ परिश्तियों में जेविक कारक कुछ अभीप्रेयर्णा को उत्पन करते हैं जबकि कुछ अन्य परिश्तियों मनोसामाजिक जो कारक है वो अभी प्रेर्कों को उत्पन कर सकते हैं अब अपने आप में पूर्ट जेविक अत्वरमिनों समाजिक नहीं होता thermometer बलकि वे विथि में विबिबिन मिसरणों में उधिप्त होते हैं अब देखो पेहला है जेविक अभी प्रेर्क यानि बायलोजिकल मोटिव जीविक अभी प्रेयरक वैसे अभी प्रेयरक वैसे अभी प्रेयरक वैसे जर्मजाद होते हैं जीवन के अस्तित्व के जर्मजाद होते हैं इन अभी प्रेयरकों के मिना व्यक्ति जीवित नहीं रखता इन अभी प्रेयरकों को सार्डिक अभी प प्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्र जिने मन्नो वेग्यानिकोनी संस्तिती यहनी होम सेटीटी कहा है जब किसी कारक्स के संस्तिती में शुब्द या ऐसे अंदल उत्वन उत्पना होता है तो उस व्यक्ति में जेवीक अभीबरे रुखकी उत्पति होती है अब देखो यहां देरिक है भूख प्यास योन काम और नीद ये वक्य और वक्य दे रखे आगे मनुस्वामेजिक अभी ब्रेरे कर ठीगे तो इसका जो भूख वाला पारट है प्यास और योन काम वाला वो पारट जो है हमें भूख वाला देख लेते हैं व्यक्ति को भूख लगने में बोजन क्या हो सकता होती है यह व्यक्ति को बोजन पराप्त करने और उसे खाने के लिए क्या है अभी ब्रेरे करती है बोजन वह तत्व आता है जो भूख परिनोध को संतुष्ट करता है बोग की उत्पति अमाश्चे की मांस पेशियों के संकुचन से होती है जब अमाश्चे खाली होता है तो इसमें संकुचन तेजी से होता है पर जुरू व्यक्ति को पेट में दर्द समय दूस होता है उसके साथ उसको भूख करने होता है यारे आप जिब भी हमें भूग लगती है हमारे तो पीट है वो उसमें आते हैं पेट खली है आवाज करें तो बावाज कुण शिव है अमाज से कि जो संकुतन वैबियू एक तम खली हो जा तो पेट आवाज करने लागता है तापन लागता जा कि भूग लागी रोटी खल जाता है इसे मनोवेगारिंग भूग का स्थानी उद्दिपक सिदात का है मनोवेगारिंग भूग अभी पेडिया को दो मुख सारी का अध्यार बताएं पहला हाइपो थेमलेस का दो ऐससे से तरो होते है जिससे बोजन करना ये व्याहर का नेम नहीं होता है इस तरह से थेमलेस एक तुष्टी के अंदर के रूप में गरता है जब ये सेकर होता है तो प्राणी बोजन करना बंद करता है दूसरा जब व्यक्ति में चीनी यानि सुगर की मातर कम हो दते है तो इससे व्यक्ति भूकर मोग होता है जब व्यक्ति लगाता कई गंड़ों से बोजन में मुटा हो जाने का ऐसंगत डर बना रहते हैं फलता है खाना लगबग बंद कर देता है जिससे उसके सरीर का वज़न जरूर से ज़्यादा कम हो जाते हैं और वोलिम्या नर्वोसा विक्ति में बार बार खाने की ऐसे ना निच्छा होते हैं जिसके करण वह बहुत दिखात हो ज़्यादा है और शिर का वज़न जरूर सी जादा वड़ी जाता है या दो शरीर की बुूक की विकाषा जो इसका तो अगला पार्ट है प्यास योन काम वाला जो है हम निक्स्ट पार्ट में करें ठीक है ठीक है दोस्तों तो यह था अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना शेर करना कमेंट करना चैनल सबस्क्राइब करना और वे लाक अंद बान ने बुरे धन्यवाद दोस्तों यहीं यहारत पार्ट